नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका सभी का अपने साप्ताहिक राशिफल में, जिसमें हम बात करेंगे सात तारीख तक की। दोस्तों आ, मोबाइल से रिकॉर्ड कर रहा हूं, हो सकता है आवाज़ में ऊपर नीचे हो जाए तो माफ़ कीजिएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, ये राशिफल होगा चंद्र बेस्ड और बहुत होगा जनरलाइज, क्योंकि जितने भी राशिफल आप लोग नेट पर देखते हैं वह ग्रह स्थितियों के हिसाब से होते हैं। आपके कुंडली में ग्रहों की क्या स्थिति है वो आपकी कुंडली को देखकर ही बताया जा सकता है। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लोग कुंडली, न्यूमरोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री तीनों हम लोग करते हैं, उसके निचोड़ के बाद अपना रिजल्ट आपको देते हैं। तो अगर आप पर्सनल एनालिसिस करना चाहते हैं तो वीडियो के <clears throat> इमेज में आपको दिख रहा होगा किस तरह से हमें कांटेक्ट करना है। तो चलिए मेष राशि की बात कर लेते हैं कि ये सप्ताह मेष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा। साल चेंज हो रहा है और आपकी लाइफ में भी कुछ परिवर्तन आ सकते हैं। पर्सनल लाइफ थोड़ी बहुत उतार चढ़ाव के संकेत यहाँ पर देती हुई दिखाई दे रही है। किसी से पैसा उधार ना लें और किसी को पैसा उधार ना दें। घर के बुजुर्गों का भी थोड़ा सा ध्यान रखें <clears throat> और कुछ ज़्यादा बड़े चेंजेस करने की स्थिति ना पैदा करें, नहीं तो कुछ प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल सकती हैं। हालांकि जैसे जैसे सप्ताह आगे बढ़ेगा वैसे वैसे आपको काफ़ी कुछ फ़ायदा देखने को मिल सकता है। लव लाइफ की बात करूं तो जीवन साथी से संबंध अच्छे रहेंगे और प्रेमी युगल्स के लिए भी यानी कि कपल्स के लिए भी यह सप्ताह काफ़ी अच्छा रहेगा और सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकते हैं। जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें थोड़ी बहुत यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, तो संभल कर चलने का समय है, ज़्यादा कोई बहुत बड़ा बदलाव करने की ज़रूरत आपको नहीं है। अब वृषभ राशि की बात करूं तो चंद्रमा की स्थिति सप्ताह की शुरुआत में अच्छी रहेगी और इस दिनों में कोई आपकी जो पेंडिंग वर्क थे वो आपके पूरे हो सकते हैं। साथ ही साथ जो आपने काम सोचे हैं उनको भी आप अच्छे से कर पाएंगे। मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी और किसी की नुक्स निकालने में आपको बचना होगा, आपको अपने काम से काम यहाँ पर रखना होगा। पुराने दोस्तों से मिलने का भी योग इस सप्ताह में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। सेहत अच्छी रहेगी, फिर भी कहूँगा बाहर के खाने से थोड़ा सा बचें। माता-पिता का सहयोग भी मिलेगा और थोड़ा सा एक्साइटमेंट पे ओवर एक्साइटमेंट से बचने की कोशिश करें। जीवन साथी आपका आपके साथ अच्छा बिहेवियर रहेगा और आपको भी बिहेवियर अच्छा करना है, आर्गुमेंटल आपको नहीं होना है। प्रेमियों के लिए थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव उनको देखने को मिल सकता है। स्टूडेंट्स थोड़ा पार्टी के मूड में रह, दिखाई दे रहे हैं, इस वजह से थोड़ा पढ़ाई में ध्यान इस सप्ताह कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। बिजनेस करने वालों के लिए समय अच्छा रहेगा। सेहत के लिए भी ये सप्ताह ठीक रहेगा। मिथुन की बात करूं तो बेजो बेरोजगार जो लोग हैं उन्हें कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती हुई दिखाई दे रही है और प्रमोशन के भी यहाँ पर योग बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आपको बहुत पेशेंस से चलने की आवश्यकता है। अधिकारियों की मदद मिल सकती है, जीवन बेहतर बनाने के मौके भी आपको कहीं मिल सकते हैं। सप्ताह के बीच में कुछ सोचे हुए काम भी आप निपटा सकते हैं। लव लाइफ भी आपकी काफ़ी अच्छी रहेगी। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं। प्रेमियों के लिए समय अनुकूल लगता है। वहीं करियर के लिए भी सप्ताह महत्वपूर्ण होता हुआ दिखाई दे रहा है और अगर आप अपने विवेक से कार्य लेंगे, काम करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। सेहत सामान्य रहेगी, ऐसी कोई प्रॉब्लम यहाँ पर दिखती हुई नहीं दिखाई दे रही। कर्क की बात करूं तो कुछ खर्चों से शुरुआत आपकी हो सकती है और किसी व्यक्ति विशेष यानी कि किसी इंपॉर्टेंट या स्पेशल पर्सन से आपकी मुलाकात होती हुई दिखाई दे रही है। जो लोग एजुकेशन, राजनीति और लॉ से रिलेटेड चीज़ों में हैं उनको सफलता अच्छी मिलती हुई दिखाई दे रही है। सप्ताह काफ़ी अच्छा रहेगा और आप किसी प्रोग्राम इत्यादि में भी भाग ले सकते हैं। सर सप्ताह की जो शुरुआत रहेगी वो काफ़ी अच्छी रहेगी, लेकिन नए काम अगर आप शुरू करना चाह रहे हैं तो थोड़ा सावधान रहें। कुछ लोग आपको यहाँ पर दगाबाजी कर सकते हैं या धोखा धोखा आपको दे सकते हैं, तो भरोसा जो है वो बहुत सोच समझ कर ही करें। लव लाइफ के लिए समय ठीक रहेगा, प्रेम संबंधों में गहराई बढ़ सकती है। कैरियर स्टूडेंट्स के लिए भी समय अच्छा रहेगा, प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी समय ठीक रहेगा, नौकरी पेशा लोगों के लिए भी समय ठीक रहेगा। सेहत के मामले भी संभल कर चलें, गैस इत्यादि की प्रॉब्लम आपको हो सकती है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको हैप्पी न्यू ईयर कहना चाहता हूँ। मैं इतना काम में था कि जो है भूल गया कि कल से नया साल भी स्टार्ट हो रहा है। और लाइव जो राशिफल है वो आपको मिलता रहेगा। ये तो मैंने एक दो दिन पहले ही रिकॉर्ड करके आपके लिए रख दिया था, तो मेरी टीम इसको अपलोड कर देगी जब भी उन्हें टाइम मिलेगा। सिंह की बात करूं तो शुरुआत में फ़ायदे होते हुए दिखाई दे रहे हैं। रुके हुए काम पूरे हो सकते हैं। भूमि भवन से संबंधित खर्चा भी आपका हो सकता है। घर और मकान को लेकर ज़्यादा उम्मीदें ना रखें। सप्ताह अच्छा खासा धन लाभ आपको देकर जा सकता है। गंभीर और बड़े फैसले आपको अच्छे रिजल्ट दे सकते हैं। कुछ वैचारिक मतभेद आपके हो सकते हैं आप जहां काम करते हैं। खर्चा बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप अपनी दिल की बात किसी से कहना चाहते हैं तो सप्ताह आपके लिए अच्छा है, समय आपके लिए ठीक है। पति पत्नी के बीच में संबंध जो रहेंगे वो नॉर्मली रहेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा रहेगा। प्रतियोगी परीक्षाओं में सफलता मिल सकती है। मेहनत जो है वो ज़्यादा करनी पड़ सकती है। निवेश के लिए समय ठीक नहीं कहा जा सकता।
पुराने रोग आपको परेशान कर सकते हैं और हालाँकि इसमें सेहत में सुधार आता हुआ आपको कुछ दिखाई दे रहा है। कन्या की बात करूँ तो सप्ताह अच्छा कहा जा सकता है, धन लाभ हो सकता है, भूमि भवन खरीदने के योग भी बन सकते हैं। हालाँकि फिजूल खर्ची से आपको बचना चाहिए और हो सके तो थोड़ी बहुत मदद आपको करनी चाहिए। मेहनत और धैर्य से आपको सब कुछ मिल सकता है। जैसे जैसे दिन बीतेंगे फायदा बढ़ता चला जाएगा और आखिरी दिनों में आपको थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है। मंगलवार को पैसा देने से बचें। शादीशुदा लोगों के लिए समय ठीक रहेगा। हालाँकि जो नवविवाहित हैं या जो न्यूली मैरिड हैं उनमें थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंडिंग की प्रॉब्लम हो सकती है जो कि मेजर नहीं होगी। प्रेमियों के लिए सप्ताह सप्ताह ठीक है। स्टूडेंट्स को सफलता मिलती दिखाई दे रही है, कोशिश करते रहें। आर्थिक स्थिति भी आपके अनुकूल रहती हुई दिखाई दे रही है। तुला की बात करूँ तो सोचे हुए काम समय से निपट जाएँगे, जिससे मन आपका खुश रहेगा। बड़ा फायदा भी आपको मिल सकता है। आप लोगों अपनी राय या योजना से ही सब कुछ करें और सलाह मशवरा करें, लेकिन अंतिम डिसीजन आप ही लें। आपकी योजनाएँ सफल होती हुई दिखाई दे रही हैं। किसी बड़े बुजुर्ग की हेल्प आपको मिल सकती है जो आपके काम में फायदेमंद हो सकती है। इन दिनों फालतू कामों से बचें और फालतू खर्चों से बचें। प्रेम संबंधों के लिए समय ठीक है। पार्टनर आपसे संतुष्ट और खुश रह सकता है। स्टूडेंट्स को थोड़ा बहुत अप एंड डाउन का स्थिति यहाँ पर देखने को मिल सकती है। तकनीकी क्षेत्र के स्टूडेंट्स को हालाँकि यानी कि आईटी क्षेत्र के जो लोग हैं उन्हें सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। धन संबंधी मामलों में किसी पर भरोसा ना करें। साझेदारी के कामों में भी सावधानी रखें। सेहत कुल मिलाकर थोड़ी बहुत अप एंड डाउन दिखा रही है, लेकिन कोई ऐसी मेजर प्रॉब्लम नहीं है। वृश्चिक की बात करूँ तो सप्ताह की शुरुआत थोड़ा थोड़ा अप एंड डाउन की स्थिति दिखाएगी। मन थोड़ा सा स्ट्रेसफुल रह सकता है, लेकिन जैसे जैसे सप्ताह आगे बढ़ेगा आर्थिक स्थिति मजबूत होती चली जाएगी। घर परिवार के मामले मन पर हावी हो सकते हैं। घर में कोई बिजनेस या पार्ट टाइम काम भी आप शुरू कर सकते हैं। बिजनेस करते समय अच्छी सफलता आपको मिल सकती है। शुरुआती दिनों में आप सेहत और सुरक्षा को लेकर ध्यान, ध्यान, सावधानी बरतें और छोटी-छोटी चीज़ें को बहुत माइन्यूटली चेक करें। धन संबंधी मामलों में महत्वपूर्ण फैसले लेने पड़ सकते हैं। शेयर, जमीन, जायदाद आदि फायदा हो सकता है। सामाजिक कारणों में आप सबको साथ लेकर चलना चाह रहे हैं। परिवार में तनावपूर्ण का वातावरण खत्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। दिन आपके जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे काफी अच्छे रहेंगे। लव लाइफ के लिए सामान्य रहेगी। जीवन साथी से सहयोग मिल सकता है। छोटी-छोटी बातों पर अधिक ध्यान ना दें तो अच्छा रहेगा। कहीं घूमने भी जा सकते हैं। कैरियर के बारे में अगर बात करूँ तो प्रतियोगिता परीक्षा तैयारी कर रहे हैं तो जल्द सफलता मिलते के योग दिखाई दे रहे हैं। नौकरी पेशा के लिए भी समय अच्छा रहेगा। सेहत थोड़ी खराब रह सकती है। पुरानी बीमारी आपको परेशान कर सकती है। खाने पीने पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। बात कर लेते हैं धनु राशि की, तो सप्ताह की में जिम्मेदारियाँ बढ़ सकती हैं। ऑफिस में उतने ही सफल और सुरक्षित रहेंगे जितना आप चाहते हैं।
ऑफिस में कुछ बड़े फैसले में आपकी सलाह ली जा सकती है। किसी पुराने साथी से मुलाकात हो सकती है। सोचे हुए काम देरी होने के कारण मन परेशान रह सकता है। बिजनेस और नौकरी में आप अच्छा परफॉर्म करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इन दिनों आपकी को कुछ समझौते करने पड़ सकते हैं। सोचे हुए काम पूरे हो जाएंगे। वाणी पर संयम रखें। जरूरी कामों में फैसला लेने के लिए अनुभवी की सलाह ले, ले लें। लव लाइफ की बात करूं तो सप्ताह अनुकूल है पति पत्नी के बीच। हालांकि अप एंड डाउन की स्थिति बन सकती है, लेकिन वह कोई मेजर नहीं होगी। प्रेमियों के बीच थोड़ी क्लोजनेस बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। स्टूडेंट्स के लिए भी सप्ताह अच्छा रहेगा। कोई बड़ा पसोपेश की स्थिति आपकी नहीं बनती हुई दिखाई दे रही है। मकर की बात करूं तो छठे भाव में चलेंगे को चंद्रमा, तो छठे से आठवें तक जाएंगे तो कुछ अप एंड डाउन की स्थितियां दिखाई देगी, लेकिन आ, कुछ ऐसे फिक्स्ड काइंड ऑफ फैसले आप ले सकते हैं जिनको बार बार आप नहीं बदलेंगे और आपके फैसले सही भी रहेंगे। ज़मीन जायदाद या मकान लेने का विचार मन में है तो थोड़ा सा रुक जाइए और थोड़ा विचार कर लीजिए। नई तकनीक की ओर रुझान बढ़ेगा, यानी अपडेट करने की ओर आपका मन जाएगा। नई तकनीक पे आपको काम भी आएगी। धन लाभ हो सकता है, दोस्तों का सहयोग मिलेगा। लव लाइफ की बात करूं तो लव लाइफ में थोड़ा मिला जुला रहेगा जीवन साथी के साथ, हालांकि कहीं घूमने का प्रयास बन सकता है। वाणी पर संयम रखें। कैरियर वाइज सप्ताह ठीक रहेगा, मेहनत से फायदा होगा, कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें। नौकरी पेशा के लिए अनुकूल है, पदोन्नति के योग बन सकते हैं। साझेदारी और बिजनेस में भी आप अभी थोड़ा रुक जाएं, कोई बड़ा डिसीजन ना लें। सेहत भी थोड़ी इफेक्ट होती हुई दिखाई दे रही है, तो मिला जुला रहेगा आपके लिए ये सप्ताह। कुंभ की बात कर लूं तो कोई खुशखबरी मिल सकती है। स्थिति धीरे धीरे आपके फेवर में होती हो सकती है। आप जितना धैर्य रखेंगे सफल और सुखी रहेंगे। घर के बाहर लगभग हर मामले में आपको सफलता मिल सकती है। भागदौड़ और लोगों से मुलाकात आपको काफ़ी करनी पड़ सकती है और इस पर आपको फोकस करने की ज़रूरत रह सकती है। मेहनत इस सप्ताह में आपको काफ़ी करते हुए मैं देख पा रहा हूँ। टेंशन से हालांकि राहत मिलेगी। सप्ताह में नई चीज़ें खरीदने का भी योग यहाँ पर बनेगा। पुरानी बातों को लेकर ज़्यादा तू तू मैं मैं ना करें, जो हो गया वो हो गया, उसके बाद पर अडिग रहें। लव लाइफ की बात करूं तो दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। पार्टनर के साथ कहीं घूमने जा सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक नहीं कहा जा सकता। फोकस की कमी यहाँ सीधी सीधी दिखाई दे रही है। कोई भी बड़ा फैसला लेने से लिए लेने के लिए कैरियर में बड़े हों की सलाह जरूरी जरूर लें। खर्चा भी थोड़ा बढ़ता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। किसी न किसी बात को लेकर थोड़ा स्ट्रेस आप रह सकते हैं लास्ट के दिनों में। आखिरी राशि की बात करूं तो परेशानियां कम हो सकती हैं। कैरियर में बदलाव के मौके भी मिल सकते हैं। आमदनी बढ़ सकती है। सामूहिक कार्यों में सफलता मिलने के योग है। नॉलेज बढ़ेगा। नौकरी या कारोबार में जुड़ी कोई टेंशन आपको लगातार रह सकती है। किसी बात को लेकर आपका मन डगमगा सकता है। बुरे ख्यालों पर ध्यान ना दें और आगे बढ़ने पर का प्रयास करें। लव लाइफ की बात करूं तो किस्मत का साथ मिलेगा।
जो लोग अनमैरिड हैं उनको नए प्रस्ताव यानी कुछ नए रिश्ते उनके आ सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी। प्रेमियों के लिए भी समय अच्छा रहेगा। निवेश करते समय यानी इन्वेस्टमेंट करते समय थोड़ा ध्यान रखें, पार्टनर का सहयोग यहाँ मिलता हुआ दिखाई देगा। कैरियर की बात करूँ तो स्टूडेंट में पढ़ाई के साथ साथ आप एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ में भी शामिल हो सकते हैं और स्टूडेंट्स को सफलता मिलती हुई दिखाई यहाँ पर दे रही है। हालांकि जो लोग सर्विस करते हैं उन्हें कुछ मेहनत करनी पड़ेगी, कुछ रुकावटें जरूर आएंगी लेकिन आप उन्हें पार कर जाएंगे। सप्ताह के आखिरी दिनों में बिजनेस में फ़ायदा हो सकता है, आप यात्रा पर जा सकते हैं। तो कुल मिलाकर कुछ राशियों के लिए सप्ताह ऊपर नीचे है, लेकिन कुल मिलाकर सभी राशियां अच्छा ट्रेंड दिखा रही हैं। दोस्तों, अगर आप मुझसे पर्सनल एनालिसिस कराना चाहते हैं तो दिए हुए नंबर्स पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, साथ ही साथ आप हमें मेल भी कर सकते हैं। जैसा मैंने आपसे पहले भी रिपीट किया था कि इकतीस दिसंबर के बाद फीस बढ़ जाएगी, तो 1 जनवरी 2018 से फ़ीस हमारी इंक्रीज़ हो जाएगी, क्योंकि जैसे मैंने आपको बोला कि फ्री ऑफ कॉस्ट हम नहीं कर पाएंगे। जो भी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा वो ऑनलाइन रहेगा। जैसे राउंड रॉबिन हमारी है कि हम किसी एक को सिलेक्ट करेंगे, उसका एनालिसिस हम फ्री में कर देंगे। लेकिन प्लीज़ आप सभी से निवेदन है कि प्रेशर ना बनाएं, फोर्स ना करें, क्योंकि मेरे को भी और दीप्ति को भी आ, हमारी जो टीम है, हमारी टीम को सैलरीज देनी होती हैं, तो उन सैलरीज निकालने के लिए हमें आप लोगों से फ़ीस लेनी पड़ती है, क्योंकि सभी चीज़ों का खर्चा हमें देखना पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ आप बात को समझे होंगे और जो भी लोग देखते हैं प्लीज़ पहले प्रोसीजर जानें, प्रोसेस जानें, उसके बाद ही आगे क्वेश्चन हमसे करें। दोस्तों, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नया वर्ष आपके लिए मंगलमय हो, यही मेरी कामना है और इसी हमारे साथ बने रहिएगा।